हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने जा रहे हैं होली वाले दिन होली की रात पर किस मंत्र का जाप करना चाहिए जिससे हमारे घर में सुख समृद्धि आए, हमारे देवी देवता हम पर प्रसन्न हो। तो फ्रेंड्स, जब भी होली प्रज्वलित होती है, आप उसकी पूजा के लिए जाते हो। पूजा करने के बाद घर में आ जाए, हाथ पैर धोकर घर के मंदिर के सामने बैठकर आप अपना पूजा पाठ करें। इसमें आपको, अगर आप गणेश जी के उपासक हो, गणेश भक्त हो, तो गणेश जी की कम से कम एक माला ओम गं गणपतये नमः जरूर करें और ज़्यादा करना हो तो 108 माला भी कर सकते हैं। लक्ष्मी प्राप्ति के लिए श्री यंत्र की पूजा करें और श्री सूक्तम् का 16 पाठ जरूर करें। शिव कृपा पाने के लिए ओम नमः शिवाय इसकी एक माला जरूर करें। ज़्यादा करना हो तो 16 माला या 108 माला जरूर करें। भगवान हनुमान जी की कृपा पाने के लिए हनुमान चालीसा जरूर बोले, एक बार तो जरूर बोले और ज़्यादा बोलना हो तो आप 100 बार यह हनुमान चालीसा जरूर बोले। भगवान विष्णु की कृपा पाने के लिए वैसे तो ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः यह मंत्र बहुत ही प्रभावी है, तो आप चाहे तो इस मंत्र का पाठ करें, 108 बार बोले या 108 माला करें, या फिर सबसे प्रभावी मंत्र जो इस दिन के लिए होता है वह करें, क्योंकि इस दिन भगवान नरसिंह ने अवतार लिया था, इसलिए भगवान नरसिंह का यह मंत्र होली वाली रात पर अगर इस मंत्र का जाप करें तो बहुत ही प्रभावी होता है। और यह मंत्र है ओम श्रोम श्रोम। मैं फिर से बोल रही हूँ, ओम श्रोम श्रोम। यह नरसिंह भगवान का मंत्र जो है होली वाली रात पे अवश्य इसकी एक माला तो जरूर करे और हो सके तो 108 माला जरूर करे। तो फ्रेंड्स, यह थे होली की रात पर बोलने वाले मंत्र। आप जिस भी मंत्र का पाठ कर रहे हो पूरी श्रद्धा और विश्वास के साथ करें, आपके जीवन में बदलाव जरूर आएगा, सुख और खुशियाँ जरूर आएगी, सुख और समृद्धि जरूर आएगी। Thank you. Happy Holi.